मिशन शक्ति के तहत ग्रामीण अंचल में चौपाल लगाकर महिलाओं को जागरूक किया गया। महिला थाने के प्रभारी डेजी पवार ने गांव में पहुंचकर सरकार की योजनाओं के बारे में लोगों को जानकारी दी। इस दौरान पैम्पलेट्स भी वितरित किए गए।
महिलाओं और बालिकाओं के साथ होने वाले अपराधों पर रोकथाम के लिए चलाए जा रहे मिशन शक्ति अभियान के तहत शहर देहात में घर घर पहुंचकर महिलाओं को जागरूक किया जा रहा है। महिला थाना प्रभारी डेजी पवार भी शहर और देहात क्षेत्र में चौपाल लगाकर महिलाओं को जागरूक कर रही हैं। महिला थाना प्रभारी डेजी पवार ने किरावली क्षेत्र में टीम के साथ चौपाल लगाकर महिलाओं को हेल्पलाइन नंबर एक शून्य नौ शून्य के बारे में जानकारी दी। महिलाओं और लड़कियों को बताया गया कि आते जाते रास्ते में या फिर सार्वजनिक स्थान पर किसी भी तरह की परेशानी होने पर एक शून्य नौ शून्य डायल कर पुलिस की सहायता ले सकती हैं। कॉल करने पर तत्काल पुलिस मदद के लिए बताए गए स्थान पर पहुंचेगी। जागरूकता अभियान के तहत पैम्फलेट भी वितरित किए जा रहे हैं, जिससे लिखे गए नंबर पर कॉल कर महिलाएं पुलिस की सहायता ले सकेंगी। इसके साथ ही सरकार से मिलने वाली योजनाओं के बारे में भी महिलाओं को जानकारी दी जा रही है, जिससे वह योजनाओं का लाभ ले सके। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के आदेश पर यह अभियान चलाया जा रहा है। SeaNews के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।